अरोग्यज जागरुती एक रहना ज़रुरी है लेकिन कॉंसिलिंग मस्ट है यह हम गुपता सर से जानना चाहेंगे चलिए डॉक्टर गुपता सर आपका अरोग्य जागरुती में सौगत है अरोग्य जागरुती के सभी इश्रोताओं को मेरा हर्दिक हर्दिक अविवादन जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कोरोना महामारी आज एक और सेकिंड वेव के माध्यम से संक्रमन फैला रही है और जिस तरह से प्रती दिन रोग्यों की संख्या बढ़ती जा रही है यह चिंता का विशे है लेकिन घबराना नहीं है कोई भी महामारी जब आती है तो उससे जन्मानस को जो पीड़ा होती है उससे घबरा कर हम सामना नहीं कर सकते मजबूती के साथ सुरक्षात्मक कदम उठाते हुए हमने कोरोना महामारी का सामना करना है इसे हराने के लिए आप कोशिश मत कीजिये इससे बचने के लिए कोशिश कीजिये और अपने आपको सुरक्षित रखने के लिए कोशिश कीजिये आज शहर औरंगाबाद में सेट नल्लाल दूत हॉस्पिटल मराटवाडा हॉस्पिटल असोसियेशन के सभी सदस्य हॉस्पिटल ततपरता से हर प्रकार की सेवा सुश्रोशु देने के लिए उपलब्ध है 24 घंटे हमारे हॉस्पिटल के सभी डॉक्टर्स सभी नर्सिंग टीम आपके लिए अच्छे से अच्छी सुविदा देकर समय पर आपको अच्छा करने के लिए कटी बद्ध है लेकिन सबसे बड़ी जवाबदारी आपकी भी है वह यह कि यदि आपको किसी भी प्रकार का कोई भी लक्षन आया है तो किर्पया करके उससे छुपाईए नहीं दूसरे दौर में संक्रमन बहुत तेजी से फैल रहा है यदि आप प्रात्मिक इस्तर पर ही अपनी ज्याच पड़ताल करा लेंगे तो ना केबल आप स्वैम को जल्दी उपचार लेने के लिए आगे बढ़ा सकेंगे बलकि आप जिनके संपर्क में आ रहे हैं उन्हें भी हानी नहीं होने देंगे इसलिए मेरी आप सबसे एक अपील है कि आप समय पर अपने डॉक्टर को मिलें उसका परामर्श लें अपनी ज्याच कराएं और जो भी टेस्ट डॉक्टर आपको बता रहे हैं उसको समय रहते करा लें क्योंकि इस समय जिस तरह से रोग्यों की संख्या बढ़ रही है आने वाले रोग्यों में इसे बहुत सारे रोग्य ऐसे हैं जो घर पर ही उपचार लेकर खराब होकर हॉस्पिटल में आ रहे हैं आज और अरणाबाज शहर में बड़े-बड़े हॉस्पिटल हैं हमें ध्यान में रखना चाहिए कि जिन हॉस्पिटल में पूरी सुविदा उपलब्द है चाहें वो RT-PCR टेस्ट है, चाहें वो CT scan है, चाहें वो blood की reports है जिन हॉस्पिटल में डॉक्टर्स पूरी तरह से सभी सुविदाओं के साथ आपका उपचार कर रहे हैं ऐसे हॉस्पिटल को आप अपनी प्रात्मिक्ता दीजिए क्योंकि वहाँ पर आपको सभी उपचार सही समय पर मिलता है यही नहीं, शाशन द्वारा निर्धारित जो सेवा शुल्ख है उसी दाइरे में रहकर ये सभी बड़े हस्पिटाल कारे कर रहे हैं और जो एक हॉस्पिटल के अंदर आपको सुविदा मिल सकती है वह बाहर आसानी से नहीं उपलब्ध हो पाती है मैं सभी डॉक्टर्स की ओर से, सभी हॉस्पिटल्स की ओर से एक बार पुनहा आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि शहर और अंगाबाद में सभी नागरिकों के लिए सर्वोत्तम सुविदा प्रदान करना यह हमारी जिम्यदारी है लेकिन जितने भी प्रशाशन द्वारा नियम आपको बताए जा रहे हैं उनको फॉलो करना, उनको मानना आपकी भी जवाबदारी है और समय रहते हॉस्पिटल में आईए अपनी ज्यांच पड़ताल कराके सही समय पर उप्चार लीजिए यही मेरी आप से सबसे बड़ी अपील है आप सभी सुरक्षित रहें, स्वस्त रहें, तंदुरुस्त रहें यही मेरी सबसे बड़ी कामना है, धन्यवाद अपनी लोगों में कोरोना के बने में कफी गहर समझ है, कुछ होता नहीं, ऐसे कुछ तादाद में लोगा है, जो गलत मैसेज कम्यूटी में बेज रहे हैं, यह कहां तो उसका यह है? यह मानना कि कोरोना से कुछ नहीं होता है, ये एक बहुत बड़ा गलत सोच है हमारे भारश में एक वर्ष का अनुभव आ चुका है कि कोरोना से किस प्रकार से रोगियों को पिलित होना पड़ता है जो रोगी माइल्ड और मॉडरेट लेविल पर आते हैं वो भी डिटोरियेट होते हैं और उनको गंभीर परिस्तिती में ICU में इंटेंसिव केर लेकर ही अच्छा होना पड़ता है तो ये महामारी का कोई भी रूप अभी तक निर्धारित नहीं हुआ है कभी भी इसका रूप बदलता है इसलिए हमने ये बिल्कुल नहीं मानना है कि कोरोना महामारी से कुछ नहीं होता है जिस प्रकार से रोग्यों की संक्या बढ़ती जा रही है ये अपने आप में बड़ा संकेत है कि ये महामारी है कोरोना बीमारी है और इसको समय पर यदि उपचार नहीं किया तो ये जीवन घातक भी बन रही है हमें अपने ही देश का, अपने ही शहर का, अपने ही समाज का आखलन करने के लिए देखना चाहिए कि यदि हमारे आज विश्व स्वास्त दिवस के अफसर पर आरोग जागरती के सभी श्रोताओं को, आरोग जागरती टीम को हार्दिक हार्दिक शुपकानना है और सेट नल्लाल दूद हॉस्पिटल और अगाबाद द्वारा हम अपने सभी रुब्न बंधूं को, बहनों को ये आश्वाशन देते हैं कि हम सदैव आपकी सेवा में तक पर हैं और आज इस विश्व स्वास्त दिवस पर हम आपको ये भरोसा दिलाना चाहते हैं कि महामारी के इस दौर में बिना किसी भेदबाहों के, बिना किसी हुचनीच के हर वर्ग, हर व्यक्ति, हर नागरिक को हम एक समान देखते हुए सभी उपचार, सभी सुविदाएं सेट नलदाल दूद हॉस्पिल के माद्यम से प्रदान कर रहे हैं, करते रहेंगे और एक विंती भी कर रहे हैं कि यह समय गंभीर है और इस समय पर हमें अपना ध्यान रखना है मास लगाना हमारी सुरक्षा का एक अस्त्र है, सुरक्षित अंतर बनाए रखना हमारे लिए आवश्यक है और समय समय पर अपने आपको स्वच रखते हुए, अपने हाथ, मूँ, पैर को साफ रखते हुए अपना ध्यान रखना हमारा सबसे बड़ा प्रिवेंटिब मैजर है इस से हम निश्चित रूप से कुरोना के इस संक्रमन को रोख सकते हैं और हाँ, जिस तरह से हमारे भारस सरकार ने, महारास्ट राज सरकार ने वैक्सिनेशन के लिए एक अलग तरह से पहल की है यह भी हमारे कोरोना महमारी की रोख्ताम में बहुत बड़ा सयोग देने वाला पहल है अन्तिता, एक बार पुनहा, आप सभी को विश्व स्वास दिवस पर हार्दिक हार्दिक शुपकामना है आप स्वस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए, यही मेरी अपील है, धन्यवाए आप स्वस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए, तंदुरुस्त रहिए